आज के इस वीडियो का मुद्दा है प्री रेंडरिंग। हम लोग देखेंगे प्री रेंडरिंग किस तरह से Next.js में काम करती है, लेकिन ये प्री रेंडरिंग होती क्या है ये पहले समझ लेते हैं। जब आप एक टिपिकल React वेबसाइट को विजिट करते हैं तो HTML, CSS और JavaScript आपको शिप करी जाती है, लेकिन वो जो HTML होती है उसके अंदर सारा का सारा पेज का कंटेंट नहीं होता है। React JS का इस्तेमाल करते हुए Next.js करता क्या है कि बाय डिफ़ॉल्ट आप लोगों को प्री रेंडर्ड पेजेस भेजता है, जिससे कि आपकी SEO बरकरार रहे, आपकी वेबसाइट के अंदर जो सोशल मीडिया बॉट्स और उसी के साथ साथ सर्च इंजन्स विजिट कर रहे हैं उनको कंटेंट मिल सके, उनको पता चल सके कि आपकी वेबसाइट किस चीज़ के बारे में है। एक React एप्लीकेशन फ्रंट एंड पर रेंडर होती है JavaScript की सहायता से, जिसका मतलब ये है कि अगर फॉर सम रीज़न JavaScript कहीं पर एग्जीक्यूट नहीं हो रही है तो पेज का कंटेंट नहीं दिखाया जाएगा। ये एक बड़ी प्रॉब्लम है, इसलिए इसको सॉल्व करने के लिए Next.js इस्तेमाल करता है प्री रेंडरिंग की दो प्राइमरी स्ट्रैटेजीज को। पहला है सर्वर साइड रेंडरिंग और दूसरा है static site generation. Server side rendering के अंदर होता यह है कि आपका जो सर्वर है वो क्लाइंट को भेजता है सारा का सारा डेटा, और आपका जो क्लाइंट है वो जैसे जैसे सर्वर से बात करता जाएगा वैसे वैसे सर्वर क्लाइंट को डेटा भेजता जाएगा। स्टैटिक साइट जनरेशन के अंदर होता यह है कि जो आपकी पूरी Next.js की साइट है उसका सिर्फ फ्रंट एंड बंडल एक पूरा स्टैटिक साइट में कन्वर्ट हो जाता है। और ऐसा करने से फ़ायदा ये होता है कि आप CDN की सहायता से या फिर किसी भी एक ऐसी सर्विस की सहायता से जो कि बहुत फास्ट पेजेस को सेंड कर सकती है, उसको आप लोग यूज़ कर सकते हो और उसके सहायता से बहुत स्पीडी वेब पेजेस की डिलीवरी कर सकते हो। अब अगर आप लोगों को ये सारी की सारी चीज़ कंफ्यूजिंग लग रही है तो आप लोग इस कोर्स में बने रहो, मैं ये सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को बताऊंगा। सर्वर साइड रेंडरिंग कैसे करनी है, स्टैटिक साइट जनरेशन कैसे करना है और कौन सी मिसलेनियस स्ट्रैटेजीज है Next.js के अंदर, सब हम लोग इस वीडियो में सीखने वाले हैं। कौन सी कब इस्तेमाल करनी है एक ब्रीफली मैं आप लोगों को बता देता हूँ। आप लोग स्टैटिक साइट जनरेशन तब इस्तेमाल करें जैसे कि आप लोग अगर ब्लॉग्स वगैरह इस्तेमाल कर रहे हैं, ब्लॉग्स का कंटेंट बहुत जल्दी चेंज नहीं होता, इसलिए आप लोग वहाँ पर स्टैटिक साइट जनरेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन वो पेजेस जहाँ पर बहुत ही तेज़ी से कंटेंट चेंज होता है, जैसे कि आपके फेसबुक की फीड या फिर किसी भी सोशल मीडिया वेबसाइट की फीड या फिर आपके ट्विटर की फीड या फिर वो डेटा जो कि लाइव अपडेट हो रहा है, फॉर एग्जांपल लाइव न्यूज़, वहाँ पर आप लोगों को सर्वर साइड रेंडरिंग का इस्तेमाल करना पड़ेगा। वहाँ स्टैटिकली जनरेट नहीं कर सकते आप पहले से, क्योंकि लाइव चेंज हो रहा है डेटा। हम लोग देखेंगे ये सारी की सारी चीज़ें किस तरह से काम करती हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और इस चीज़ को एक्सप्लोर करते हैं। सो अब आ चुका है समय प्री रेंडरिंग को समझने का। मैं जल्दी से यहाँ पर यार्न डेव लिखकर अपने सर्वर को स्टार्ट करूँगा और आप लोगों को यहाँ पर प्री रेंडरिंग के बारे में बताऊंगा। देखो यार होता क्या है मैं आपको बताता हूँ। जैसे मान लो एक ब्लॉग है, ठीक है, CodeWithHarry डॉट कॉम, ठीक है, या फिर कोई भी दूसरा ब्लॉग, ठीक है, ब्लॉग लिखता हूँ सिर्फ, किसी का ब्लॉग तो आएगा, आ, कोई ना कोई ब्लॉग आएगा, ठीक है। मान लो ये ब्लॉग आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि मान लो मैं ये एक पोस्ट खोलता हूँ कोई रैंडम सा, ठीक है, how to write a blog post step by step guide, ठीक है, ये ये कोई ब्लॉग है, इसका मैंने पोस्ट खोल लिया। अब अगर मैं एक इंसान हूँ तब तो मैं इसको पढ़ सकता हूँ, what is a blog post, a blog post is any article. और अगर मैं बॉट हूँ तो मैं क्या इसको पढ़ूंगा? नहीं, मैं इसको नहीं पढ़ूंगा। मैं अगर बॉट हूँ तो मैं इसको पढ़ूंगा, जो कि इसका पेज सोर्स है, ठीक है। क्या मुझे ये इन्फॉर्मेशन देखने को मिले कि ब्लॉगिंग में mean different things depending on your niche, ठीक है। देखते हैं, I don't know, हो सकता है ये चीज़ JavaScript से आ रही हो, हो सकता है कोई एपीआई हो जो कि इसको पॉपुलेट कर रही हो, और हो सकता है कि यहाँ पर ऑलरेडी ये HTML का पार्ट हो, देख लेते हैं। हाँ, ये HTML का पार्ट है, आप देखो एक पैराग्राफ टैग है। तो अगर मैं एक बॉट हूँ तो सिर्फ HTML को फैच करके, मैं यहाँ पर JavaScript के एग्जीक्यूशन की बात नहीं कर रहा हूँ, नोट करना इस बात को, मैं JavaScript के एग्जीक्यूशन की बात नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ HTML को यहाँ पर देख कर, HTML के कंटेंट को समझ कर मैं ये पता लगा सकता हूँ इस ब्लॉग में क्या लिखा हुआ है, ठीक है। क्या ये बेहतर है या फिर मुझे JavaScript यहाँ पर रन करनी चाहिए? अगर मैं JavaScript रन करूँगा तो उसके नुकसान क्या है? पहला नुकसान, अगर आपकी एपीआई किसी भी रीज़न से डाउन है और आपकी वेबसाइट यहाँ पर आप किसी ने मान लो रिलोड करा पेज या फिर पहली बार लोड ही करा पेज, तब क्या होगा? अगर आपकी एपीआई डाउन है तो यहाँ पर कुछ देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि आपका डेटा तो एपीआई से आ रहा है ना, तो अगर एपीआई डाउन है तो यहाँ पर क्यों देखने को मिलेगा कुछ? तो ये एक सबसे बड़ा डाउन साइड है, ठीक है। दूसरा डाउन साइड क्या है? बॉट्स। बॉट्स सिर्फ ज़रूरी नहीं है कि बॉट का मतलब कोई बुरी चीज़ है, बॉट का मतलब यहाँ पर अच्छी चीज़ भी हो सकती है। बॉट का मतलब गूगल का बॉट भी हो सकता है, बॉट का मतलब सोशल मीडिया बॉट भी हो सकता है। आपको क्या लगता है फेसबुक, लिंक्डइन या फिर ट्विटर, ये सब लोग मैनुअली थोड़ा ना बिठाते हैं लोगों को किसी भी लिंक का जो टेक्स्ट, कभी आपने देखा होगा व्हाट्सएप पे आप कुछ भेज रहे हैं, आप लिंक पेस्ट करते हैं, उसके नीचे लिंक के अंदर क्या है इसकी एक झलक आपको देखने को मिलती है आप जब भी पेस्ट करते हो तो। उसी के साथ साथ आपने ये देखा होगा फेसबुक पे आप कोई भी पोस्ट करते हो तो लिंक आप डालते हो तो लिंक के नीचे इमेज पॉपुलेट हो जाता है और कंटेंट भी थोड़ा बहुत पॉपुलेट हो जाता है। तो वो चीज़ कैसे की जाती है? तो जो बॉट होता है हमारा वो पेज सोर्स को रीड करता है, और क्योंकि पेज सोर्स को रीड कर रहा है तो यहाँ पर अगर कंटेंट देखने को मिलता है तो अच्छी बात है। बॉट कभी भी इतनी मेहनत नहीं करेगा, कर भी सकता है, देखो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पॉसिबल नहीं है, but in most of the cases एक बेसिक बॉट आपके कंटेंट को रीड तब कर पाएगा जब आपका कंटेंट बिना JavaScript एग्जीक्यूट किए ही विजिबल है। और most of the HTML bots जो होते हैं जो कि कंटेंट को रीड करके लेकर आते हैं, वो JavaScript के एग्जीक्यूशन का इंतज़ार नहीं करते हैं, क्योंकि उनको सिर्फ आपकी वेबसाइट रीड नहीं करनी है, उनको और भी बहुत सारी वेबसाइट्स रीड करनी है। तो यहाँ पर अगर आप लोग गूगल के बॉट की बात करें तो गूगल का जो बॉट होता है वो आपको बड़े आराम से यहाँ पर जैसे कि ये कॉन्टेंट है ये दिखा देगा अगर आपने कोई भी लिंक पेस्ट किया, और उसका रीज़न क्या होगा, कैसे दिखा पाएगा वो, वो दिखा पाएगा इस कंटेंट को रीड करके जो कि आपके पेज सोर्स में होता है। तो हमें एक चीज़ इंश्योर करनी है Next.js से कि हमारा जो कंटेंट है वो HTML में भी हो। क्या हंटिंग कोडर के साथ अभी ऐसा है, मैं डार्क थीम ऑन कर लेता हूँ।
हंटिंग कोडर के साथ यार अभी ऐसा नहीं है। अगर मैं ये फ्लास्क वाला ब्लॉग खोलूँ और आपको राइट क्लिक करके व्यू पेज सोर्स पर लेकर जाऊँ और मान लो मैं यहाँ पर सिर्फ फ्लास्क ही लिखता हूँ, सिर्फ फ्लास्क, फ्लास्क वर्ड ही नहीं है मेरे कंटेंट में, तो ज़रा सोचो अगर मैं अपनी वेबसाइट को रैंक कराना चाहता हूँ और गूगल को देखने को मिलता है कि मेरे source कोड में फ्लास्क भी नहीं है, फ्लास्क शब्द का जिक्र भी नहीं है, गूगल तो यही समझेगा ना, वो JavaScript को रन थोड़ी ना करेगा। तो JavaScript को अगर रन नहीं किया जाएगा तो मेरा ब्लॉग फ्लास्क के बारे में है ही नहीं, ठीक है। फ्लास्क का जिक्र भी नहीं है, JavaScript का जिक्र है क्या? JavaScript का जिक्र भी नहीं है, ठीक है। लेकिन मेरे कंटेंट में अगर आप लोग देखो JavaScript लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये एक अच्छी बात नहीं है। तो हम लोग क्या करते हैं, प्री रेंडरिंग की स्ट्रैटेजीज को यूज़ करते हैं Next.js के अंदर, ताकि हमारे पेज सोर्स के अंदर ये कंटेंट दिखे। अब ऐसा दो तरह से हो सकता है। यहाँ पर अगर आप लोग मेरे source कोड में देखें और मैं आप लोगों को अगर लेकर चलूँ अपने ब्लॉग पोस्ट पेज पर, तो आप देखेंगे यहाँ पर मैं JavaScript की सहायता से बाद में कंटेंट को फेच कर रहा हूँ एपीआई से, ठीक है। मैं ये काम अगर पहले से करके रखना चाहता हूँ तो मुझे हार्ड कोड करने पड़ेंगे पेजेस ब्लॉग पोस्ट के अंदर। यार तीन ब्लॉग्स हैं हमारे, लेकिन ब्लॉग पोस्ट के अंदर सिर्फ एक मैंने यहाँ पर कंपोनेंट बनाया हुआ है और वो कंपोनेंट सब चीज़ों की देखभाल कर रहा है। वो यहाँ पर हमारा स्लग उठाकर जितने भी हमारे ब्लॉग्स लिखे हुए हैं हमारे ब्लॉग डेटा के अंदर उनको पॉपुलेट कर रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आती है कि JavaScript का एग्जीक्यूशन तो होगा ही होगा अगर मैं डायरेक्टली इसको ऐसे रन करूँगा। तो Next.js हमें क्या प्रदान करता है? Next.js हमें दो तरह की Prerendering Strategies प्रदान करता है। पहली है हमारी स्टैटिक साइट जनरेशन और दूसरी है हमारी सर्वर साइड रेंडरिंग, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं सर्वर साइड रेंडरिंग की बात करूँ और दोनों को समझना बहुत आराम से समझना, ताकि यार अगर आप लोग क्योंकि नहीं समझे ना अगर, तो फिर आगे बढ़ने का कोई ज़्यादा मतलब रह नहीं जाएगा। मैं ज़रा डार्क मोड हटा लेता हूँ क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट डार्क मोड है गूगल का। देखो सर्वर साइड रेंडरिंग में क्या होता है कि आपकी जो HTML files हैं वो सर्वर पे पहले हाइड्रेट हो जाएंगी। हाइड्रेट का मतलब कि अगर कुछ इस तरह से दिखाई पड़ रही है जिसमें JavaScript का जिक्र भी नहीं है, तो वो कुछ इस तरह से दिखाई पड़ेंगी जिसमें कंटेंट का जिक्र है। यहाँ पर कंटेंट का जिक्र हो रहा है, देखो यहाँ पर ये हाइड्रेट हुआ हुआ पेज है, ठीक है। अब आप लोग अगर सर्वर पे यहाँ पर रन करते हो एक HTML page पहले आप जनरेट करोगे और उसके बाद क्लाइंट को भेजोगे जिसमें कंटेंट ऑलरेडी मौजूद है। क्या आपको ये मैनुअली करना पड़ेगा? नहीं, Next.js के अंदर ऑलरेडी है ये काम करने की शक्ति, ये काम करने का फीचर। इस फीचर का नाम है सर्वर साइड रेंडरिंग, यानी कि आपके सर्वर पे पहले पेज जनरेट होगा, एक ऐसा पेज जो कि SEO friendly है, एक ऐसा पेज जिसके source कोड में कंटेंट का जिक्र है, और उसके बाद वो क्लाइंट को भेजा जाएगा ताकि क्लाइंट को JavaScript रन करने की मेहनत ना करनी पड़े। आप कर सकते हैं चाहें तो, क्लाइंट पर JavaScript रन होगी, लेकिन कंटेंट को पॉपुलेट करने के लिए JavaScript रन नहीं होगी। कंटेंट को पॉपुलेट करने का काम कौन अपने कंधे पर लेगा? ये जिम्मेदारी Next.js अपने कंधे पर ले लेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को समझ में आनी चाहिए। तो यहाँ पर अगर मैं जाऊँ और आप लोगों को दिखाऊँ ये वाला पेज, तो इसमें देखो सारा का सारा कंटेंट है।
source code के अंदर, मेरे हंटिंग कोडर में नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे सर्वर साइड रेंडरिंग प्रदान कर करा सकती है, ठीक है। अच्छा, सर्वर साइड रेंडरिंग में अगर मान लो कंटेंट चेंज कर देता हूँ, मान लो मैंने बैकएंड से कंटेंट चेंज कर दिया, मान लो मैंने ये जो मेरा कंटेंट है यहाँ पर इसको चेंज कर दिया, मान लो मैंने कह दिया JavaScript की जगह मैं फ्लास्क कह दिया, Flask is often abbreviated J S मानो लिख दिया मैंने और चेंज कर दिया कंटेंट, तो क्या वो चेंजेस रिफ्लेक्ट होंगे अगर कोई नया यूज़र फैच करेगा? ऑब्वियसली होंगे यार, क्योंकि मेरा जो कंटेंट है वो कहाँ पर जनरेट हो रहा है, वो मेरा यहाँ पर जनरेट हो रहा है, मेरे सर्वर में जनरेट हो रहा है। तो सर्वर साइड रेंडरिंग क्या होती है, मैं क्लाइंट हूँ, मान लो ये एक सर्वर है, ये एक सर्वर है, ठीक है, मैं क्लाइंट हूँ, ये सर्वर है। सर्वर क्या कह रहा है, सर्वर कह रहा है क्लाइंट तुझे JavaScript रन करने की ज़रूरत नहीं है कंटेंट पॉपुलेट करने के लिए, मैं हूँ तेरे लिए। सर्वर क्या कह रहा है, मैं हूँ तेरे लिए, मैं तुझे जो HTML दूंगा उसमें कंटेंट होगा, गारंटी। यह है सर्वर साइड जनरेशन। अब क्लाइंट कहेगा सर्वर से तू कहाँ से लाएगा कंटेंट, सर्वर कहेगा मैं अपने एंड पे यहाँ पर मैं फेच कर लूँगा डेटाबेस से, ये सारी जिम्मेदारी मैं अपने कंधे पर लेता हूँ, एपीआई से डेटा उठाने की और हाइड्रेट करने की पूरे पेज को, ये जिम्मेदारी मैं लेता हूँ। क्लाइंट खुश हो जाता है, कहता है ठीक है। अब यहाँ पर यह है सर्वर साइड जनरेशन। तो सर्वर साइड जनरेशन पर अब क्या हो रहा है, ऑन द फ्लाई जनरेट हो रहे हैं पेजेस। जैसे जैसे क्लाइंट रिक्वेस्ट कर रहा है, सर्वर क्या कर रहा है, एक रिक्वेस्ट आई, सर्वर जल्दी से सारा डेटा लेके हाइड्रेट करके वापस भेज दे रहा है। एक और रिक्वेस्ट आई, सर्वर जल्दी से सारा का सारा डेटा, मान लो फ्लास्क का ब्लॉग है तो फ्लास्क डॉट जेसन रीड कर रहा है, JavaScript है तो ये वाली फाइल रीड कर रहा है, इस तरह से रीड वगैरह करके वो क्या कर रहा है, क्लाइंट को भेज दे रहा है। तो रियल टाइम में सब काम हो रहा है। अब अब बात करता हूँ मैं स्टैटिक साइट जनरेशन की कि स्टैटिक साइट जनरेशन क्या होता है। सर्वर साइड रेंडरिंग की तो बात हमने कर ली यहाँ पे, ठीक है। सर्वर साइड रेंडरिंग की अगर मैं बात करूँ तो आप लोग देखो यहाँ पर क्या है, server side rendering is an application's ability to convert HTML files on the server into a fully rendered HTML page for the client. मैं यहाँ पर Next.js का पेज खोलना चाहूँगा, ठीक है, Next.js का खोलता हूँ और यहाँ पर सर्वर साइड रेंडरिंग आप लोग देखो दो तरह की प्री रेंडरिंग के फॉर्म्स के बारे में बात की हुई है, स्टैटिक साइट जनरेशन और सर्वर साइड रेंडरिंग। हमने सर्वर साइड रेंडरिंग की बात कर ली, अब स्टैटिक साइट जनरेशन समझना क्या है। स्टैटिक साइट जनरेशन में क्या हो रहा है कि सर्वर कह रहा है कि यार देखो मैं तुम्हें पूरी की पूरी साइट जनरेट करके दे दूंगा और फिर मैं चला जाऊंगा, मेरा कोई काम ही नहीं है। या फिर आप ये काम सिर्फ अपने डेवलपमेंट एनवायरनमेंट में भी कर सकते हो। बेसिकली मैं क्या करूँगा, ये जो हंटिंग कोडर है इस पूरी साइट को एक स्टैटिक साइट में कन्वर्ट कर दूंगा, सर्वर होगा ही नहीं फिर इसमें। ऑब्वियसली अगर आप लोग एपीआई यूज़ करना चाहते हो तो आपको सर्वर चलाना पड़ेगा, लेकिन फ्रंट एंड की बात हो रही है, फ्रंट एंड का एक बंडल बन जाएगा और आप लोग क्या करोगे, आप उसकी सहायता से एक स्टैटिक साइट जनरेट कर पाओगे। और स्टैटिक साइट क्या होती है, स्टैटिक साइट का मतलब कि जैसे कि मान लो आपकी एक इमेज है, वो एक स्टैटिक एसेट है, वो अपडेट नहीं हो रही है। ऐसा तो है नहीं कि अगर मैं ये Next.js का लोगो अगर मैं open image in new tab करता हूँ, यहाँ पर मुझे ऑप्शन नहीं मिल रहा है, मैं किसी भी इमेज को अगर open image in new tab करता हूँ, open image in new tab, तो ऐसा तो है नहीं कि आज ये हबस्पॉट लिखा हुआ है, कल चेंज हो जाए, कुछ और हो जाए।
अगर ये वाली फाइल पड़ी हुई है सर्वर पे तो यही पड़ी हुई है, ठीक है। तो ये कैश हो जाएगी मेरे ब्राउज़र में, एक सी डी एन द्वारा कैश की जा सकती है। और ये जो स्टैटिक साइट की डिलीवरी होती है ना वो बहुत फास्ट होती है। तो अगर मैंने स्टैटिक फाइल्स जनरेट कर ली, यानी कि हर पर्टिकुलर पेज के लिए dot H T M L generate कर दी, तो क्या होगा, तो एक स्टैटिक साइट मेरे पूरे हंटिंग कोडर के लिए जनरेट हो जाएगी और एक पूरी स्टैटिक साइट को फिर मैं डिप्लॉय कर दूंगा। अब मेरी एक बात का जवाब देना, और वो ये है कि अगर मैंने मान लो चेंज कर दिया हंटिंग कोडर के किसी ब्लॉक को, मान लो मैंने यहाँ पर फ्लास्क कर दिया, तो क्या होगा? क्या स्टैटिक साइट जो ऑलरेडी डिप्लॉयड है, मैं नई स्टैटिक साइट जनरेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, जो ऑलरेडी डिप्लॉयड है, क्या वहाँ पर मुझे चेंजेस देखने को मिलेंगे? द आंसर इज़ नो। क्यों? क्योंकि मैंने जब स्टैटिक साइट जनरेट करी थी तब ये सारा कंटेंट फ्रीज हो जाएगा, जो कंटेंट अवेलेबल है उसकी स्टैटिक साइट जनरेट हो जाएगी। और जब मैं डिप्लॉय करूंगा स्टैटिक फाइल को तो वो चेक नहीं करेगी मेरी हंटिंग कोडर के जो डेटाबेसेस हैं और यहाँ पर मैं क्या डाल रहा हूँ क्या नहीं डाल रहा हूँ, इसको चेक नहीं करेगी। वो तो वहाँ पर फ्रीज हो गया डेटा, ठीक है, वहाँ पर वो डेटा फ्रीज हो गया। अब जब तक मैं रीडिप्लॉय नहीं करता हूँ तब तक वो स्टैटिक फाइल चेंज नहीं होगी। तो यहाँ पर दिक्कत है, ये सबसे बड़ा मेजर ड्रॉबैक है स्टैटिक साइट जनरेशन का कि आपने एक बार स्टैटिक साइट जनरेट कर ली तो आप लोग उसके बाद उसको चेंज नहीं कर सकते जब तक आप लोग उसको दोबारा रीडिप्लॉय ना करें। इंक्रीमेंटल स्टैटिक जनरेशन भी होता है, उसके बारे में आगे बात करेंगे, लेकिन अभी के लिए आप लोग ये समझ लो कि ये दो तरह की मेजर Prerendering Strategies हैं Next.js के अंदर, और ये दोनों स्ट्रैटेजीज क्या कर रही हैं। सर्वर साइड रेंडरिंग तो हर रिक्वेस्ट पर सर्वर एक H T M L page generate करके दे रहा है जिसके अंदर कंटेंट है। स्टैटिक साइट जनरेशन के अंदर कि ऑलरेडी हम पूरी साइट का जो हमारा स्टैटिक साइट है उसको जनरेट कर ले रहे हैं पहले से, और उसके बाद हम कहीं पर डिप्लॉय करते रहें, ठीक है। अब मान लो मैंने आपको एक स्टैटिक साइट जनरेट करके दे दी और आपको सेंड कर दी आपके ईमेल पे, उस वो जिप फाइल जो है वो सेंड कर दिया मैंने आपको। अब मान लो मैं यहाँ पर चेंज कर रहा हूँ, जो कि मैं ऑब्वियसली करूँगा, हंटिंग कोडर को और बेहतर बनाऊँगा, तो क्या अगर आपने वो वाला पैकेज डिप्लॉय कर दिया तो आपका अपडेट थोड़ा ना होगा ऑटोमेटिकली? नहीं होगा अपडेट, क्योंकि यहाँ पर मैं चेंजेस करूँगा और वो आपके स्टैटिक साइट से उसका कोई मतलब नहीं होगा, ठीक है। आई होप आप समझ गए मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। आने वाले वीडियोस में ये चीज़ और क्लियर हो जाएगी, मैं आपको बता दूँ। अगर अभी ये क्लियर नहीं है किसी को, अगर आपको ये लगता है कि यार तो मुझे क्लियर ही नहीं है, मुझे समझ ही नहीं आ रहा है स्टैटिक साइट जनरेशन क्या है, सर्वर साइड रेंडरिंग क्या है, यार होगा भी नहीं अभी जब तक आप लोग इसको करके नहीं देखोगे। थियरी थियरी होती है, प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल होता है, और इसीलिए मैं एक हैंड्स ऑन पर्सन हूँ और मैं आप लोगों को ये चीज़ करके दिखाने में भरोसा रखता हूँ, विश्वास रखता हूँ। तो चलेंगे अगले वीडियोस में हम लोग देखेंगे कि किस तरह से इन स्ट्रैटेजीज़ का प्रयोग किया जाता है, एक एक करके इन स्ट्रैटेजीज़ को देखेंगे। सबसे पहले सर्वर साइड रेंडरिंग को देखेंगे और उसके बाद स्टैटिक साइट जनरेशन को देखेंगे और वहाँ पर देखेंगे कि ये चीज़ किस तरह से की जाती है। सो अभी तक अगर आपने Next.js की Playlist एक्सेस नहीं करी है तो इसको ज़रूर कर लेना। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.